कॉंग्रिस नेता और नेता प्रतिपक्ष राहूल गांधी ने अपने अमेरीकी दौरे के अंतिम दिन वॉन शिंगटन स्थित प्रेस क्लब में पत्विकारों से बाचित करते वे भारत की लोकतंत्र की विशेष्टा और उनकी वैश्विक महत्ता पर प्रकास डाला। उन्होंने कहा कि लोकतंत्र अपने विशाल आकार और जन संख्या के कारण पूरी दुनिया में एक अनूठी इस्थिती रखता है और यह भारत ही नहीं बलकि वैश्विक समुदाय के लिए एक मुल्लेमान संपती है राउल गांधी ने असपस्ट किया कि भारत में लोकतंत्र सही तरीके से काम करता रहे राउल ने जोर देकर कहा कि भारत का लोकतंत्र दुनिया के अन्य लोकतंत्रों की तूलना में अधिक महतोपूर्ण है और जब भी लोकतंत्र की चर्चा होगी भारत का लोकतंत्र हमेशा एक विशेश स्थान पर रहेगा यह लोकतंत्र सिर्फ भ अब भारत से कैसे रिष्टे बना उनके अनुसार अमेरिका को भारत के आंतरिक्ष मामलों में हस्त चेप करने की कोई आवशकता नहीं है। अब भारत का लोकतंत्र अपने विशाल, आकार और चंसंख्य की कारण दुनिया में रिषय सस्थान रखता है। and we'll take care of it, we'll fight, and we will make sure that democracy is secure. however it's important to understand that Indian democracy is more than just any normal democracy because of its size and if you're talking about a democratic vision of the world then Indian democracy has a large space in that vision so I think it's important that the world sees Indian Indian democracy as an asset not just for India but for the rest of the world advising the United States on how they should deal with Mr. Modi is not my preserve, it's not my space we've yeah okay